नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत कैबिनेट की बैठक में 30 प्रस्तावों पर लगी मुहर। राज्य कैबिनेट ने बुधवार को मंत्रियों से लेकर तमाम सरकारी कर्मचारियों तक को सौगात देने का निर्णय लिया है। मंत्रियों को साठ हज़ार रुपये तक का मोबाइल हैंडसेट दिए जाने और इन्हें रिचार्ज करने के लिए हर माह तीन हज़ार रुपये की सुविधा मिलेगी। यही लाभ वरीय आईएएस अधिकारियों को भी मिलेगा। वहीं अवर सचिव स्तर के अधिकारियों को पैंतालीस हज़ार रुपये तक के हैंडसेट देने का प्रावधान किया गया है। वहीं दूसरी ओर सरकारी सेवकों को अनुमान्य मकान भत्ता पहले से बढ़ाया गया है। एक्स श्रेणी के शहरों में एच आर ए सत्ताईस प्रतिशत बढ़ाकर तीस प्रतिशत और वाई श्रेणी के शहरों में अठारह प्रतिशत बढ़ाकर बीस प्रतिशत किया गया है। वहीं मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के तहत दस तरह के यात्रियों को मुफ्त में यात्रा का लाभ मिलेगा। इन यात्रियों के लिए पहचान पत्र, स्मार्ट कार्ड निर्गत करने के लिए राज्य सरकार ने परिवहन विभाग को निर्देश कर दिया है। वहीं एक थाना और तीन ओपी का भी सृजन गढ़वा में किया जाएगा। Jharkhand मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा स्थगित। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने 28 जुलाई को होने वाली Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा को स्थगित कर दिया है। आयोग ने अपरिहार्य कारण बताते हुए परीक्षा स्थगित किए जाने की बात कही है। परीक्षा के आयोजन की नई तिथि से संबंधित सूचना आयोग द्वारा जल्द प्रकाशित की जाएगी। बताते चले कि इससे पहले आयोग ने सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा के तहत बुधवार को होने वाली दूसरी पाली की परीक्षा को अपरिहार्य कारण बताते हुए स्थगित किया था। बता दें कि Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा 28 जुलाई को परीक्षा की तिथि जारी की गई थी। इस दौरान रांची जिले के विभिन्न केंद्रों पर परीक्षा कराने की व्यवस्था की गई थी। वहीं इस बार आयोग ने बच्चों को एडमिट कार्ड डाक माध्यम से नहीं भेजने का फैसला किया था। आयोग ने एक लिंक जारी किया था जिसके माध्यम से अभ्यर्थी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सके, ऐसी व्यवस्था की गई थी। किसानों के लोन कैसे होगा माफ, कांग्रेस प्रभारी ने पूछा। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के तत्वाधान में बुधवार को विधायक दल की बैठक में सरकार की नीतियों पर खुलकर चर्चा हुई और कांग्रेस के वादों को पूरा करने के लिए दबाव बनाने की रणनीति पर भी विचार हुआ। प्रदेश कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने नवनियुक्त कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह से पूछा है कि कृषि ऋण कैसे माफ होगा और सरकार अथवा विभाग की इस मुद्दे पर क्या योजना है। कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व और यहां तक कि राहुल गांधी की प्राथमिकताओं में कृषि ऋण माफी की योजना है। इस पर कृषि मंत्री ने अपनी ओर से पूरी जानकारी दी और भरोसा दिलाया है कि जल्द ही कैबिनेट में इससे संबंधित प्रस्ताव आएगा। इस दौरान प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर के साफ साफ एक दर्जन के करीब विधायक मौजूद थे।
सुरक्षित घर वापस लौटे Jharkhand के 27 प्रवासी मजदूर। मुख्यमंत्री Hemant Soren की पहल रंग लाई है। दक्षिणी अफ्रीका देश कैमरून में फंसे राज्य के 27 प्रवासी मजदूर बुधवार की सुबह सकुशल वापस लौट आए हैं। वे बॉम्बे मेल के जरिए पारसनाथ स्टेशन पहुंचे। स्टेशन पर जिला प्रशासन द्वारा उनका स्वागत किया गया। उल्लेखनीय है कि सीएम के निर्देश के बाद अधिकारियों ने त्वरित कार्रवाई करते हुए सत्ताईस प्रवासी मजदूरों की सकुशल वापसी के लिए विदेश मंत्रालय को पत्र लिखा था। उसके बाद विदेश मंत्रालय की सक्रियता से मजदूरों को वापसी संभव हो सकी है। सकुशल अपने राज्य लौटे सभी श्रमिकों ने मुख्यमंत्री Hemant Soren का आभार व्यक्त किया है। श्रमिकों ने कहा है कि मुख्यमंत्री के त्वरित कार्रवाई एवं सतत प्रयास से वे लोग अपने घर सकुशल लौट सके हैं। Jharkhand में 25 जुलाई को मतदाता सूची जांचो अभियान। मतदाता सूची के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण के तहत 25 जुलाई को मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन किया जाएगा। वहीं नाम जांचो वोटर वेरिफिकेशन ड्राइव की शुरुआत भी इसी दिन से की जा रही है। नाम जांचो अभियान का हिस्सा बने और सोशल मीडिया पर फोटो रील पोस्ट करें। वहीं हैशटैग नाम जांचो के साथ गुरुवार की दोपहर 12 बजे से 1 बजे के बीच सोशल मीडिया पर पोस्ट करें। बूथ स्तर पर मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन किया जा रहा है। आप बूथ पर जाकर अपना नाम चेक कर सकते हैं। ऑनलाइन या एसएमएस के जरिए भी वोटर लिस्ट में वोटर अपना नाम चेक कर सकते हैं। मतदाता सूची के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण के तहत 25 जुलाई को Jharkhand में मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन किया जाएगा। इसी दिन से मतदाता सत्यापन अभियान हैशटैग नाम जांचो की शुरुआत की जा रही है। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार के दिशा निर्देश अनुसार आगामी विधानसभा चुनाव में मतदाताओं को जागरूक करने के लिए पूरे राज्य में हैशटैग नाम जांचो अभियान की शुरुआत की जा रही है। गिरिडीह में इंडोर स्टेडियम का उद्घाटन। गिरिडीह जिले में बैडमिंटन इंडोर स्टेडियम को नए भवन और नए कोर्ट का सौगात मिला है। राज्य स्तरीय बैडमिंटन टूर्नामेंट के उद्घाटन के मौके पर बुधवार को गांडे विधायक कल्पना सोरेन और सदर विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने संयुक्त रूप से इंडोर स्टेडियम के नवनिर्मित भवन और कोर्ट का फीता काटकर उद्घाटन किया। इस अवसर पर गांडे विधायक कल्पना सोरेन, सदर विधायक सुदिव्य कुमार सोनू, बीस सूत्री उपाध्यक्ष संजय सिंह ने इंडोर स्टेडियम में आयोजित छह दिवसीय राज्य स्तरीय टूर्नामेंट में भाग ले रहे प्रतिभागियों से भी मुलाकात की और उनका उत्साह बढ़ाते हुए उन्हें जीत की बधाई दी है। इसी क्रम में टूर्नामेंट के आयोजित गिरिडीह बैडमिंटन एसोसिएशन के सदस्यों ने भी पूरे उत्साह के साथ कल्पना सोरेन और सुदिव्य सोनू का स्वागत किया है। गढ़वा से अमन साहू गैंग के तीन अपराधी गिरफ्तार।
गढ़वा जिले के मेराल थाना क्षेत्र में पुलिस ने सड़क निर्माण कंपनी के साइट पर हमला करने के मामले में संलिप्त अमन साहू गैंग के तीन अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने एक बाइक भी जब्त किया है। गौरतलब है कि Jharkhand का कुख्यात डॉन अभी जेल में बंद अमन साहू की एंट्री अब गढ़वा में भी हो गई है। विगत 11 जुलाई को मेराल थाना के पास सड़क निर्माण कंपनी के साइट पर फायरिंग कर दहशत फैलाने के मामले में पुलिस ने अमन साहू गिरोह के तीन गुर्गों को सदर थाना क्षेत्र के डुमरो एनएच पचहत्तर सड़क से पकड़ा है। पकड़े गए तीनों अपराधियों में दो गुमला और एक सिमडेगा जिले के रहने वाले हैं। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार का जेलर सस्पेंड। होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार के जेलर को सस्पेंड कर दिया गया है। बुधवार को जेल आईजी ने जेलर मुस्तकीम अंसारी को सस्पेंड कर दिया है। सस्पेंड करने के पीछे की वजह कार्य में लापरवाही और बिना सूचना के गायब रहना बताया गया है। गौरतलब है कि जेलर मुस्तकीम अंसारी विभाग को बिना कोई नोटिस दिए 15 से 20 दिनों तक ड्यूटी से गायब थे। विभाग द्वारा जब यह बात आईजी के पास पहुंची तो उन्होंने जेलर मुस्तकीम अंसारी को सस्पेंड कर दिया। मुस्तकीम के निलंबन के बाद सहायक जेलर देवनाथ राम को जेलर का प्रभार सौंप दिया गया है। इससे पहले दिसंबर 2023 में धनबाद जेल में अमन सिंह की हत्या के मामले में भी मुस्तकीम अंसारी को सस्पेंड कर दिया गया था। प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति पर कोर्ट की रोक। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस दीपक रोशन की अदालत में प्राथमिक शिक्षकों को प्रोन्नति देने में टेट पास की अनिवार्यता को लेकर दाखिल याचिका पर बुधवार को सुनवाई हुई। अदालत ने विभागीय सचिव के उस पत्र पर रोक लगा दी है जिसके तहत जिलों में प्राथमिक शिक्षकों को प्रोन्नति दी जा रही है। कोर्ट ने कहा है कि किसी कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर प्रोन्नति नहीं दी जा सकती, इसके लिए सरकार को नियमावली बनानी होगी। अब मामले में दो सप्ताह बाद सुनवाई होगी। बता दें, प्रार्थियों के अधिवक्ता सौरभ शेखर ने एनसीईआरटी की अधिसूचना और सरकार की ओर से गठित कमेटी की रिपोर्ट का हवाला देते हुए अदालत को बताया कि पूर्व से कार्यरत शिक्षकों को अपने पद पर बने रहने के लिए तो टेट पास होना जरूरी नहीं है, लेकिन प्रोन्नति के लिए टेट जरूरी है। नीट पेपर लीक मामले में बड़ा दावा, 35 से 60 लाख में बिके थे पेपर। नीट पेपर लीक में अब तक हुई जांच में यह बात सामने आई है कि छात्रों ने 35 से 60 लाख रुपए तक में लीक प्रश्न पत्र खरीदे थे। बिहार के छात्रों से 35 से 45 लाख और बाहर के कुछ छात्रों से 55 से 60 लाख रुपए में प्रश्न पत्र बेचे जाने की बात सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट में एजेंसी की ओर से दायर रिपोर्ट में 150 से अधिक छात्रों को लीक प्रश्न पत्र मिलने की बात भी कही गई है।
मेडल नहीं जीता तो शिक्षक ने छात्रों को पीटा। रांची के कांके रोड स्थित डीएवी गांधीनगर स्कूल के खेल शिक्षक द्वारा छात्रों को बेरहमी से पीटने का मामला सामने आया है। शिक्षक आयुष ने बोकारो में 23 जुलाई को आयोजित खेलकूद में मेडल नहीं जीतने पर एक दर्जन से अधिक छात्रों को कमरे में बंद कर डंडे से बेरहमी से पीटा। इतना ही नहीं, कमरे में लगे सीसीटीवी कैमरे को भी रूमाल से ढक दिया ताकि पीटने का साक्ष्य नहीं मिले। आरोपी ने छात्रों को घटना के बारे में किसी को बताने पर टीसी से वंचित करने की भी धमकी दी। इधर घटना की जानकारी मिलने पर परिजनों ने बुधवार को स्कूल में जमकर हंगामा किया। हंगामे को देखते हुए आरोपी शिक्षक आयुष को निलंबित कर दिया गया है। इधर बच्चों के परिजन रांची के गोंदा थाना पहुँचे हैं और स्पोर्ट टीचर के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। वहीं प्रभारी प्राचार्य एन आचार्य ने कहा है कि स्कूल की ओर से जाँच कमेटी गठित कर डीएवी के सहायक क्षेत्रीय पदाधिकारी और चेयरमैन को जानकारी दे दी गई है। रांची में 400 करोड़ की लागत से बनेगा ताज होटल। राजधानी रांची में अगले चार वर्ष में 400 करोड़ रुपए की लागत से ताज होटल बनेगा। इसके निर्माण को लेकर बुधवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren और टाटा स्टील के सीईओ और एमडी टीवी नरेंद्रन की उपस्थिति में Jharkhand मंत्रालय में एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। एमओयू नगर विकास एवं आवास विभाग एवं द टाटा इंटरप्राइजेज की अनुषांगिक इकाई the Indian hotels company limited में हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में ताज होटल खोलने को लेकर वे पिछले कई सालों से प्रयासरत थे। इसके निर्माण में न सरकार और न ही टाटा ग्रुप की तरफ से कोई अड़चन आएगी। उन्होंने उम्मीद जताई है कि टाटा समूह से राज्य का जो रिश्ता सालों पुराना है वह आगे भी इसी तरह बना रहे। सरकार का हमेशा से यह प्रयास रहेगा कि टाटा ग्रुप के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते रहे। भाकपा माओवादियों का बंद आज। भाकपा माओवादियों के द्वारा बुलाए गए बंद को लेकर पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को अलर्ट किया है। भाकपा माओवादियों ने पोलित ब्यूरो सदस्य विवेक की पत्नी जया की गिरफ्तारी के विरोध में बंद बुलाया है। माओवादी प्रवक्ता आजाद ने Bihar Jharkhand special area committee की सदस्य जया की गिरफ्तारी को लेकर बंद की घोषणा की थी। राज्य पुलिस प्रवक्ता सह आईजी अभियान अमोल वी होमकर ने बताया है कि नक्सली बंदी की आज सूचना पर संवेदनशील जिलों में कार्रवाई की गई है। गिरिडीह, बोकारो, धनबाद जिले जया के कार्यक्षेत्र रहे थे। ऐसे में वहां पुलिस को विशेष रूप से अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। ग्राम गाड़ी से जुड़े एक करोड़ लोगों के बनेंगे पहचान पत्र। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में कुल तीस प्रस्तावों को स्वीकृति दी गई है। मंत्रिमंडल की बैठक के बाद कैबिनेट सचिव वंदना दादेल ने बताया है कि मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना से आच्छादित एक करोड़ लाभुकों का सरकार परिचय पत्र बनाएगी। इसके लिए सरकार प्रति लाभुक बीस रुपए के हिसाब से करीब बीस करोड़ खर्च करेगी। लाभुकों को परिचय पत्र जारी करने से संबंधित परिवहन विभाग की इस योजना पर बुधवार की मंत्रिपरिषद की बैठक में स्वीकृति दी गई है। सरकार जिन लाभुकों के पहचान पत्र बनाएगी उसमें दस श्रेणी के लोग शामिल हैं। इसमें सबसे अधिक शैक्षणिक संस्थानों में पढ़ने वाले विद्यार्थी लाभान्वित होंगे।
रिम्स में सभी जांच एक ही जगह सुनिश्चित करे। हाई कोर्ट की लगातार फटकार के बाद बुधवार को स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने रिम्स पहुंचकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। जहां मरम्मत की जरूरत है, जहां नए भवन बनाए जाने हैं, सभी का अवलोकन करते हुए अपने सुझाव दिए। निरीक्षण के दौरान रिम्स निदेशक डॉक्टर राजकुमार, चिकित्सक अधीक्षक doctor Hiren Berua, vigilance officer doctor Shivpriya समेत अन्य मौजूद रहे। निदेशक ने प्रधान सचिव को एकीकृत पर्ची काउंटर और सेंट्रल लैब बनाने की जानकारी दी। वहीं इसके बाद अजय कुमार सिंह संबंधित व्यवस्था को शुरू करने के लिए रिम्स द्वारा चिन्हित जगह का निरीक्षण किया है। धन्यवाद।